हेलो दोस्तों, मैं ऋषि आनंद आप लोगों का स्वागत करता हूं मेरे ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है Vedic Ganit. तो दोस्तों ये quantitative aptitude by Arun Sharma solution series second चल रही है, ठीक है। ये सेकंड सीरीज है और इस सीरीज में आपको नंबर सिस्टम का सॉल्यूशन देखने को मिलने वाला है। ये नंबर सिस्टम का पार्ट 28 है और इस पार्ट में आपको लेवल वन के क्वेश्चंस के सॉल्यूशन मिलेंगे और क्वेश्चन नंबर 141 से लेके क्वेश्चन नंबर 150 तक के क्वेश्चंस के यहाँ पे आपको सॉल्यूशन मिलने वाले हैं, ठीक है। और ये कौन से बुक के मैं करवा रहा हूँ, ये how to prepare for quantitative aptitude book है जो कि कैट के लिए है। Arun Sharma के द्वारा ये बुक लिखी गई है। इसी बुक का आपको यहाँ पे सॉल्यूशन देखने को मिलने वाला है, ठीक है। लेवल वन के कुछ क्वेश्चंस हमने कर लिए थे और 140 तक हमारे क्वेश्चंस कंप्लीट हो चुके हैं। तो हमारे 141 से लेके 150 तक के क्वेश्चन इस वीडियो में आपको देखने को मिलने वाले। फर्दर अभी हम इसको फिर से आगे बढ़ा रहे हैं और इसमें जो क्वेश्चंस हमारे बचे हुए हैं 141 से लेके और जो फर्दर है इसमें तो 150 तक ही है। तो यहाँ पर आपको 10 क्वेश्चंस के यहाँ पे आपको सॉल्यूशन देखने को मिलेंगे। कितने हो जाएंगे टोटल? टोटल 10 क्वेश्चंस के यहाँ पे आपको सॉल्यूशन देखने को मिलने वाले हैं। तो दोस्तों ये वीडियो उनके लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल होगी जो SSC CGL का प्रिपरेशन करें या फिर CHSL के एग्जामिनेशन का या फिर CPO का एग्जाम हो गया उसके लिए अगर प्रिपरेशन करें या फिर आपका cat mat और जैट का एग्जामिनेशन हो गया, इनमें से किसी भी एग्जामिनेशन का अगर वो प्रिपरेशन करें ना तो उनके लिए वीडियो काफ़ी ज़्यादा यूजफुल होगी, ठीक है। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले एक बात और, आ, इस वीडियो का अगर आपको PDF रिक्वायर होगा तो उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप चाहो तो वहां से डाउनलोड करके अपने फ्यूचर रेफरेंस के लिए रख सकते हो। साथ ही साथ जो मेरा टेलीग्राम का जो ग्रुप है या फिर जो मेरा व्हाट्सएप का जो ग्रुप है वहां पे भी मैं PDF का लिंक वहां पे भी डाल देता हूँ, चाहो तो वहां से भी आप रख सकते हो अपने पास डाउनलोड करके, ठीक है। और इन दोनों का, टेलीग्राम का और जो व्हाट्सएप का जो ग्रुप का लिंक है वो भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां से चाहो तो मेरे साथ जुड़ सकते हो, ठीक है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं, एक एक करके क्वेश्चन लेते हैं और उनका सॉल्यूशन देखते हैं। हाँ तो दोस्तों पहला सवाल आपके स्क्रीन पर है। पहला सवाल क्या है, when 876 is added to another three digit number 2pp3 we get a four digit number 10q9 and 10q9 is divisible by 11, then the value of p minus q is। ठीक है, देखिए सवाल को सबसे पहले समझ लीजिए। क्या बोला जा रहा है कि एक नंबर है मेरा पास 876 जिसमें हम ऐड करते हैं थ्री डिजिट नंबर 2p3 को ऐड करते हैं, ठीक है। तो जब हम ऐड करते हैं तो हमारे पास एक नया नंबर आता है जो कि चार डिजिट का होता है, उसको वो क्या आता है आपको टेन क्यू नाइन आता है।
ठीक है। और ये जो टेन क्यू नाइन जो आता है हमारा, वो क्या आपको इलेवन से डिविजिबल है, ठीक है। तो हमें क्या बताना है यहाँ पे, p माइनस क्यू का वैल्यू बताना, ठीक है। काफी अच्छा सवाल है ये, देखिए समझिएगा, यहाँ पे दो दो कंसेप्ट यहाँ पे लगने वाले हैं। एक तो देखो बोल क्या रहा सवाल में कि मेरे पास एक नंबर है 876, ठीक है, और इसमें हम लोग क्या ऐड करेंगे, यहाँ पे ऐड करेंगे टू पी थ्री, और इसको जब हम ऐड करेंगे तो हमारे पास जो नंबर निकल के आएगा वो क्या निकल के आएगा, ये तो हो गया आपका 9 हो गया, इधर ये आ जाएगा क्यू और इधर में आ जाएगा आपको 10। तो अगर आप देख पा रहे होगे तो 6 और 3 को जोड़ोगे तो 9 तो आएगा ही आएगा, 8 और 2 को जोड़ोगे तो 10 आएगा ही आएगा। तो इसका मतलब क्या है कि Q जो होगा वो कितने के बराबर हो जाएगा, 7 प्लस पी के बराबर होगा। समझ पा रहे हैं इस चीज को, कितने के बराबर होगा, 7 प्लस पी के बराबर होगा Q, ठीक है। अब देखो एक चीज और है कि ये जो हमारा निकल के जो आ रहा है टेन क्यू नाइन, वो डिविजिबल किससे, 11 से है। मतलब क्या है कि टेन क्यू नाइन को जब हम लोग डिवाइड कर सकते हैं किससे, 11 से, तो 11 से जब डिवाइड कर सकते हैं तो यहाँ पे ये कंसेप्ट आता है कि कोई भी नंबर जो कि 11 से डिविजिबल है वो कब होगा, जब ऑड टर्म का सम और इवन टर्म का सम, इन दोनों का जो हम लोग ये करेंगे, क्या बोलते हैं, माइनस करेंगे, मतलब यहाँ पर क्या करेंगे, sum of odd term minus sum of even term, ठीक है। ये क्या होना चाहिए, या तो जीरो होना चाहिए या फिर क्या होना चाहिए, 11 के मल्टीपल में होना चाहिए, तभी वो नंबर 11 से क्या होता है, डिविजिबल होता है। तो यहाँ पे ऑड टर्म कौन कौन सा है, एक तो 9 है और 0। हमें क्या देखना है, प्लेस देखना है, कौन से प्लेस पे। तो ऑड टर्म में, में मेरा ऑड प्लेस पे कौन सा है, 9 और 0 है, तीन दोनों को जोड़ देंगे कितना हो जाएगा, 9 प्लस 0 दैट इज 9 ही होने वाला है, माइनस, और यहाँ पर इवेंट टर्म में कौन कौन सा है मेरा, क्यू और 1 है, यहाँ पे इनको जोड़ देंगे क्यू प्लस 1, ये क्या होना चाहिए आपका, 0 होना चाहिए या फिर 11 के मल्टीपल में होना चाहिए। तो हम क्या लेके चल रहे हैं अभी, 0 लेके चल रहे हैं। ये 9 हो गया minus Q minus one is equal to क्या हो गया यहाँ पे, 0 हो गया, ठीक है। तो क्यू की वैल्यू कितनी आ जाती है यहाँ से, क्यू की वैल्यू आ जाएगी यहाँ से 8। क्यू की वैल्यू कितनी आ गई, 8 आ गई। जब हमारा क्यू 8 है तो पी कितना होना चाहिए, जब क्यू हमारा 8 है तो पी हो जाना चाहिए मेरे यहाँ पे 7 प्लस पी, तो पी की वैल्यू क्या होगी, पी की वैल्यू हो जाएगी 1। कितना हो जाएगा पी का वैल्यू, 1 हो जाएगा। लेकिन हमसे पूछ क्या रहा है, हमसे पूछा कि ये जा रहा है कि पी माइनस क्यू क्या होगा, तो पी माइनस क्यू, पी कितना हमारा 1 है और माइनस में क्यू है आपका 8, दैट इज कितना आ जाएगा माइनस सेवन, तो माइनस सेवन क्या हो जाएगा इसका उत्तर हो जाएगा। समझ गए इस सवाल को, बढ़ा जाए। अब अपना अगला सवाल देखते हैं।
हाँ तो दोस्तों अगला सवाल आपके स्क्रीन पर है। अगला सवाल क्या है, there is a 22 digit number which consist of only one digit from 1 2 3 4 5 और 6। एग्जाम्पल जैसे है कि 1 1 1 1 लेके कहाँ तक जा रहे हैं हम लोग, 22 डिजिट तक चले गए। फिर 2 2 लेके जा रहे हैं कहाँ तक हम लोग, 22 डिजिट तक जा रहे हैं। उसी तरह 6 6 लेके जा कहाँ तक जा रहे हैं हम लोग, 22 डिजिट तक लेके जा रहे हैं, ठीक है। Such a number is always divisible by, ठीक है। तो हमारे पास नंबर हमें कौन सा लेना है, या तो 1 में लेना है, या तो 2 में लेना है, या 3 में लेना है, या ये, ये कहाँ तक जाएगा आपका, 6 तक जाएगा, ठीक है। और ये कैसे जाएगा, 1 1 1 1 1 ऐसे करके जाएगा, या 2 2 2 2 जाएगा, कहाँ तक जाएगा आपको, 22 डिजिट तक जाएगा, ठीक है। तो अब बोल क्या रहा है कि ऐसा कौन सा नंबर है जिससे ये हमेशा जो नंबर हमारा आएगा निकल के वो क्या हो जाना चाहिए, डिविजिबल होना चाहिए। तो देखो बहुत सोचने वाला, सिंपल सी सोचने वाली बात है। देखिए एक तो जा रहा आपका है 2 2 2, एक एग्जाम्पल हम ले रहे हैं 2, और ये ऐसे चलता जाएगा, कहाँ तक जाएगा आपका, 22 डिजिट तक जाएगा। तो लास्ट में भी आपका क्या होगा, 22 डिजिट तक चलता जाएगा, ठीक है। ये 22 डिजिट तक चला जाएगा। 1 1 भी ले सकते हो, 6 6 भी ले सकते हो, 3 3 भी ले सकते हो, 5 5 भी ले सकते हो। तो एक चीज देखना है, ये जो नंबर होगा ना वो हमेशा किससे डिविजिबल होगा, 11 से डिविजिबल होगा। क्यों? तो अभी अभी हमने पीछे वाले में देखा है कि 11 से वही नंबर डिविजिबल होता है जिसमें क्या हो हमारा, जिसमें हमारा सम ऑफ ऑड जो प्लेस पे नंबर होते हैं minus sum of even place पे जो नंबर होते हैं उनका क्या आना चाहिए, 0 आना चाहिए। तो ये हमारा क्या आपका 22 डिजिट तक जा रहा है, ऐसे ऐसे करके ये 22 डिजिट है। तो 22 में अगर आप देखोगे तो इसका इसके साथ पेयर बनेगा, इसका इसके साथ पेयर बनेगा, यहाँ पर कोई भी अलग नहीं रह पाएगा। जैसे मैं यहाँ पे मान लो अगर मैं 6 ही डिजिट का लेता हूँ, 2 2 2 और ये 2, ये 2, ये 2, ठीक है। ये भी 11 से क्या होगा, डिविजिबल होगा। कैसे होगा, इनका इनका पेयर बनेगा, ठीक है। उसी प्रकार से इनका इनका भी पेयर बनेगा। ऑड ऑड प्लेस पे कौन कौन सा है, ये सारे कौन से आपको ऑड प्लेस पे, ठीक है, ये सारे कौन से ऑड प्लेस पे, और ये सारे कौन से हो जाएंगे आपके इवन प्लेस पे हो जाएंगे। तो ऑड का सम यहाँ पे निकाल लो, 2 प्लस 2 प्लस 2, ठीक है, और माइनस इवन पे कौन कौन से आपके 2 प्लस 2 प्लस 2, ये कितना हो गया 6 माइनस 6 दैट इज 0, ठीक है, 0 आ रहा ना, तो इसका मतलब ये भी क्या आपको 11 से डिविजिबल है। उसी प्रकार से ये 22 डिजिट तक जाएगा तो यहाँ पे भी क्या बनेगा आपका पेयर बन जाएगा, और जो कि निकल के कितना आएगा, 0 आएगा। तो मतलब यहाँ से आप कोई भी ले लो, 1 का ले लो, 2 का ले लो, 3 का ले लो, या 4 का ले लो, या 5 का ले लो, या 6 का ले लो, ये सारे क्या होंगे आपको 11 से डिविजिबल होंगे। कब, जब यहाँ पे 22 डिजिट नंबर होंगे तब। तो कौन सा नंबर यहाँ पे जवाब हो जाना चाहिए, 11, 11 इज दी आंसर। इससे हमेशा क्या होगा, ये डिविजिबल होगा। क्लियर है बात यहाँ तक, ठीक है। चलिए अब अगला सवाल देख लिया जाए।
हाँ तो दोस्तों अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है। अगला सवाल क्या है, the product of factors of 72 is. ठीक है, यहाँ पे क्या निकालना हमें कि सेवेंटी टू के जो फैक्टर्स होंगे ना उनका प्रोडक्ट कितने के बराबर होगा, ये चीज़ हमें यहाँ पे बताना है। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं 72 के फैक्टर्स कौन-कौन से। तो फैक्टर्स का मतलब क्या होता है? फैक्टर्स का मतलब ये होता है कि फैक्टर जो आपको डिवाइड कर दे, दैट इज योर फैक्टर. ठीक है, तो 72 को कौन-कौन सा डिवाइड हो सक कर सकता है नंबर? एक तो वन करेगा डिवाइड, फिर कौन करेगा, दो करेगा, फिर कौन कर सकता है आपको तीन कर सकता है, फिर चार हो जाएंगे इसके फैक्टर, चार के बाद क्या पाँच होगा, नहीं होगा। उसके बाद कौन सा हो जाएगा आपका, छः हो जाएगा, छः के बाद सात भी नहीं होगा, आठ भी नहीं होगा, अब इसके बाद आठ होगा। ठीक है, छः के बाद सात नहीं होगा, आठ हो जाएगा, नौ अठे बहत्तर, हाँ आठ हो जाएगा। फिर उसके बाद कौन हो जाएगा, नाइन हो जाएगा, टेन नहीं होगा, ठीक है, इलेवन भी नहीं होगा, ट्वेल्व हो जाएगा। ठीक है, फैक्टर कौन से हो जाएंगे, ट्वेल्व भी हो जाएंगे। फिर उसका twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen भी नहीं होगा, उसके बाद सीधा आपका एटीन होगा। ठीक है, अठारह से हमारा बहत्तर क्या होगा, डिवाइड हो जाएगा। अठारह के बाद सीधा फिर आप चले जाओगे कहाँ पे, चौबीस पे चले जाओगे। फिर उसका डायरेक्ट आपका आ गया छत्तीस, और फिर उसके बाद डायरेक्ट आपका पहुंच जाएगा कहाँ पे, बहत्तर, बहत्तर खुद ही हो जाएगा। तो इतने सारे क्या हो गए इसके फैक्टर्स हो गए। तो हमसे पूछा क्या जा रहा है प्रोडक्ट ऑफ फैक्टर्स। ठीक है, इन सब का प्रोडक्ट ऑफ फैक्टर्स का आ, कितना आएगा, सम कितना आएगा। तो एक चीज़ आप देखना है यहाँ पे, इसका अगर मैं प्रोडक्ट निकालने जाऊँ तो 72 जो है आपका वन से हो जाएगा, क्लियर है। 72 को जब मैं वन से करूंगा तो 72 ही आएगा, समझिएगा ध्यान से, ठीक है। फिर 36 को जब मैं दो से करूंगा तो ये भी कितना देगा आपको, बहत्तर ही देगा, दे रहा है। फिर उसका जब 24 को मैं तीन से करूंगा तो कितना देगा, ये भी बहत्तर ही देगा, क्लियर है। फिर उसका जब 18 को जब मैं चार से मल्टीप्लाई करूंगा तो ये भी क्या देगा आपको, बहत्तर ही देगा। फिर उसका 12 और 6 को भी मल्टीप्लाई करेंगे, 12 और 6 को मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना देगा, ये भी बहत्तर देगा। नौ आठ है बहत्तर तो होता ही है। देख लीजिए कितना बन गया, एक दो तीन चार पाँच छः, तो मतलब कितना आ जाएगा ये 72 का power six. This is the answer. Clear है, बात समझ गए होगे ये भी चीज़। चला जाए अब अपना अगला सवाल देख लेते हैं। हाँ तो दोस्तों अगला सवाल आपके स्क्रीन पर है। अगला सवाल क्या है, the number of ways of expressing 72 as a product of two factors. ठीक है, कितने तरीके से आप सेवेंटी टू को आप एक्सप्रेस कर सकते हो कि ये प्रोडक्ट ऑफ टू फैक्टर्स है। ठीक है, ये प्रोडक्ट ऑफ क्या है, टू फैक्टर्स है। तो सबसे पहले तो आप यहाँ पे निकाल लो कि इसके फैक्टर्स कितने हैं। तो चलिए निकाल लेते हैं। तो इसका एक फॉर्मूला होता है, 72 को ना सबसे पहले एक प्राइम फैक्टर्स में तोड़ दो। तो प्राइम फैक्टर्स में जब हम तोड़ेंगे तो 72 को हम लोग कैसे लिख सकते हैं, एट इंटू नाइन लिख सकते हैं। यहाँ से क्या हो जाएगा, टू का क्यूब हो जाएगा और ये कितना थ्री का स्क्वायर हो जाएगा। क्लियर है यहाँ तक। अब ये प्राइम फैक्टर्स हो गए, इसके नीचे नहीं जा सकता। तो नंबर ऑफ फैक्टर्स क्या हो जाएंगे, नंबर ऑफ फैक्टर्स, ये फॉर्मूला इसका निकालेंगे, नंबर ऑफ फैक्टर्स जो भी पावर है ना उसको ले लो, थ्री प्लस वन इंटू हो जाएगा टू प्लस वन। क्लियर है? ये तीन और एक चार हो गया और ये तीन हो जाएगा, तो ये four into three that is twelve. कितना हो गया ये? ट्वेल्व हो गया। ठीक है, तो नंबर ऑफ फैक्टर्स कितने आ गए? ट्वेल्व आ गए। और नंबर ऑफ वेज हमसे यही पूछा है, number of ways expressing seventy two, तो नंबर ऑफ वेज क्या हो जाएगा? Number of ways, number of ways क्या हो जाएगा? प्रोडक्ट ऑफ टू फैक्टर्स। तो बारह तो हमारा नंबर ऑफ फैक्टर्स है और प्रोडक्ट ऑफ टू फैक्टर्स, तो टू से क्या कर देंगे हम लोग, इसको डिवाइड कर देंगे। ये कितना आ जाएगा आपका सिक्स। तो छह तरीके से हम लोग एक्सप्रेस कर सकते हैं बहत्तर को प्रोडक्ट ऑफ टू फैक्टर्स करके। क्लियर है यहाँ तक? चलिए बढ़ा जाए, अपना अगला सवाल देख लेते हैं। हाँ तो दोस्तों अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है। अगला सवाल क्या है, in how many ways can 144 be expressed as a product of two distinct product, two distinct factors. ठीक है, तो अब बोला जा क्या जा रहा है यहाँ पे कि 144 को हम लोग कितने तरीके से एक्सप्रेस कर सकते हैं जिसमें दो डिस्टिंक्ट फैक्टर्स होने चाहिए। डिस्टिंक्ट मतलब क्या होने चाहिए? अलग अलग फैक्टर्स होने चाहिए। तो हम लोग इसका प्रोडक्ट को कैसे दर्शा सकते हैं? प्रोडक्ट को तो ऐसे लिख सकते हैं हम लोग इसको वन इंटू वन फोर्टी फोर, एक तो ये तरीका है। दूसरा क्या हो सकता है, टू इंटू सेवेंटी टू लिख सकते हैं ना इसको भी, और फिर क्या हो जाएगा थ्री इंटू फोर्टी एट। क्लियर है यहाँ तक? अब उसके बाद फोर से भी कर सकते हैं ना, फोर थ्री ज़ा, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, फोर सिक्स ज़ा ट्वेंटी, फोर इंटू थर्टी सिक्स भी लिख सकते हैं। इसके बाद क्या लिख सकते हैं, फाइव तो नहीं होगा, सिक्स से भी कर सकते हैं, सिक्स इंटू क्या हो जाएगा यहाँ पे ट्वेंटी फोर। इसके बाद आ जाएगा आपका छः के बाद सात भी नहीं होगा, आठ भी नहीं होगा, नौ भी नहीं होगा, दस भी नहीं होगा। ठीक है, अब इसके बाद छः के बाद सीधा आपका नौ आएगा, छः सात आठ, हाँ नौ से तो डिवाइड हो ही जाएगा, नौ नौ निकल नौ नौ छक चौवन होता है। ठीक है, अब उसके बाद नौ के बाद सीधा आपका आ जाएगा बारह इंटू बारह। ठीक है, अब उसके बाद आठ भी होगा इसमें, आठ इंटू कितना हो जाएगा आपका एट इंटू एटीन। ठीक है, इतने तरीके से हो गया, इतने तरीके से इसका प्रोडक्ट हम लोग लिख सकते हैं। तो हमें एक चीज़ दिखता है यहाँ पे कि बारह इंटू बारह क्या हो जाएगा आपका, ये क्या हो जाएगा, दो डिस्टिंक्ट नहीं है, दोनों बारह बारह क्या आपके इक्वल है। तो डिस्टिंक्ट कौन कौन से, एक तो ये है, ये है और ये है और ये भी है, ये भी है और ये भी है और ये भी है। तो कितने हो जाएंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात तरीके से हम लोग एक्सप्रेस कर सकते हैं प्रोडक्ट ऑफ 144। क्लियर है यहाँ तक? बढ़ा जाए, अपना अगला सवाल देखते हैं अब।
हाँ तो दोस्तों अगला सवाल आपके स्क्रीन पर है। अगला सवाल क्या, how many numbers lie between 100 and 1000 which when divided by 7 leaves remainder 3 and when divided by 11 leaves remainder 4। ठीक है, देखिए इस सवाल में क्या बोला जा रहा है कि कितने नंबर आएंगे 100 और 1000 में, जब हम उसको, अ, 7 से डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर क्या मिलेगा, 3 मिलेगा, और जब, अ, जब हम लोग उसको 11 से डिवाइड करेंगे तो हमें रिमाइंडर कितना मिलेगा, 4 मिलेगा। तो सबसे पहले तो हमें ये चीज़ यहाँ पे ज्ञात करना पड़ेगा वो नंबर है क्या। तो नंबर ये होगा कि जब हम लोग बोल क्या रहा है कि वो number, uh, how many numbers lie, मतलब 100 और 1000 के बीच में चाहिए, तो सबसे पहले हम नंबर निकाल लेते हैं। तो यहाँ पर दो चीज़ें बोली जा रही है, दो केस है। पहला क्या केस है कि एन अगर मेरे पास नंबर है उसको जब हम 7 से डिवाइड करते हैं, यहाँ पे कुछ भी ले लेते हैं, क्यू वन मान लो ले लेते हैं क्वोशेंट में, तो हमें रिमाइंडर कितना बचता है, 3 बचता है। ठीक है, अब यहीं पर क्या बोला जा रहा है, जबकि 11 से जब हम डिवाइड करते हैं इसी सेम नंबर को, ठीक है, यहाँ पे हम क्यू टू ले लेते हैं तो हमें रिमाइंडर कितना बचता है, यहाँ पे रिमाइंडर मेरा बच जाता है 4। ठीक है, तो यहाँ से अगर मैं एन की वैल्यू निकालूँ तो एन की वैल्यू कितना लिख सकता हूँ, यहाँ पे seven Q one plus three लिख सकते हैं। ठीक है, और यहाँ से एन की वैल्यू क्या लिख सकते हैं हम लोग, इलेवन क्यू टू प्लस में क्या लिख सकते हैं हम लोग, 4। क्लियर है यहाँ तक। अब ये दोनों क्या होंगे, इक्वल तो होंगे ही ना, तो मैं यहाँ से क्या लिख लूंगा, seven Q one plus three is equal to हो जाएगा आपका eleven Q two plus four हो जाएगा। क्लियर है यहाँ तक। ठीक है, तो यहाँ से मैं क्यू वन की वैल्यू निकाल सकता हूँ, Q one is equal to हो जाएगा इलेवन क्यू टू, थ्री इधर आ जाएगा माइनस हो जाएगा तो प्लस में 1 हो जाएगा, बटे में कितना लिख लेंगे यहाँ पे 7, बटे में कितना लिख लिया 7 लिख लिया। तो हमें एक क्यू वन क्या निकालना है, एक इंटीजर निकालना है। ठीक है, क्यू वन जो होना चाहिए एक मेरा इंटीजर होना चाहिए, फ्रैक्शन में नहीं होना चाहिए। तो क्यू टू का हम क्यू वन और क्यू टू, तो क्यू वन और क्यू टू की जो वैल्यू होगी वो हम कहाँ से स्टार्ट करेंगे, नीचे से शुरू करेंगे। 0 भी हो सकता है, 1 भी हो सकता है, 2 भी हो सकता है। तो ऐसे करके 0 1 2 3 4 ऐसे ये चलता जाएगा। ठीक है, तो हम सबसे पहले अगर नीचे से शुरू कर रहे हैं, अगर मैं बोलता हूँ क्यू टू जब मेरा 1 है, अगर हम 1 लेते तो 11 प्लस कितना हो जाएगा 1, दैट इज 12, और 7 से वो डिविजिबल नहीं है। जब 7 से वो डिविजिबल नहीं होगा तो मेरा क्यू वन क्या आ जाएगा, फ्रैक्शन आ जाएगा, तो 1 भी कंसिडर नहीं करेंगे, 0 भी नहीं कर सकते हैं, 2 कंसिडर करके देखते हैं। 22 और 1 23, वो भी 7 से डिविजिबल नहीं है। 3 से 33 और 1 34, वो भी 7 से डिविजिबल नहीं है। और ये 45 बटे में 7, ये भी डिविजिबल नहीं है। 5 करते तो ये जगह 55 और प्लस 1 दैट इज 56, और 7 8 या 56 होता है। मतलब क्यू टू जब मेरा पाँच होगा तो Q1 मेरा कितना हो जाएगा, Q1 मेरा हो जाएगा एट। ठीक है, तो सबसे मिनिमम से ही स्टार्ट करते हैं, इसमें नीचे से ही शुरू करते हैं। तो मेरा कितना आया, पाँच आया, और यहाँ पर कितना हो गया, आठ आता है मेरा Q1 का वैल्यू। तो मेरा Q2 और Q1 का वैल्यू यहाँ से निकल गया, तो n मेरा नंबर यहाँ से निकल जाएगा। तो n मेरा यहाँ से नंबर क्या आ जाएगा, किसी में पुट कर लो, इसमें भी कर सकते हो या इसमें भी पुट कर सकते हो। तो इसी में अगर मैं पहले वाले में पुट करता seven into Q one that is eight plus three, seven eight जब फिफ्टी सिक्स, फिफ्टी सिक्स और प्लस थ्री कितना हो जाएगा, फिफ्टी नाइन। तो मेरा n क्या निकल के आ गया यहाँ पे, फिफ्टी नाइन निकल के आ गया। अब क्या बोला जा रहा है कि सेवन से डिवाइड करते तो तीन रिमाइंडर देता, इलेवन से डिवाइड करते तो कितना देता है रिमाइंडर, चार देता है। तो हमें यहाँ पे एलसीएम लेना है, तो एलसीएम किसका किसका लोगे, एलसीएम लेंगे हम लोग सेवन और इलेवन का। एलसीएम सेवन और इलेवन का एलसीएम कितना आ जाएगा यहाँ पे, सेवेंटी सेवन। कितना आ जाएगा, सेवेंटी सेवन। अभी सेवेंटी सेवन को हम लोग क्या करना है, इस नंबर में ऐड कर देना, क्योंकि सौ से लेके हज़ार तक हमें चाहिए। तो नंबर क्या आ जाएगा मेरे यहाँ पे, n is equal to आ जाएगा आपका फिफ्टी नाइन और प्लस कितना आ जाएगा सतहत्तर। तो ये आ जाएगा आपका यहाँ से कितना, ये वन थर्टी सिक्स। कितना आ गया, वन थर्टी सिक्स। क्लियर है। तो अब वन थर्टी सिक्स जो नंबर होगा वो मेरा डिवाइड हो जाएगा। ठीक है, वन थर्टी सिक्स मेरा क्या आ जाएगा यहाँ से डिवाइड हो जाएगा। अब वन थर्टी सिक्स तो मेरा पहला नंबर हो गया, और दूसरा नंबर कौन सा हो जाएगा, इसमें सेवेंटी सेवन जोड़ दो, तो सेवेंटी सेवन जोड़ने पे कितना आ जाएगा, ये दो सौ तेरह आ जाएगा। ठीक है, ऐसे ही करते करते मेरा कहाँ तक चला जाएगा आपका लास्ट नंबर। लास्ट नंबर कितना हो जाएगा, नाइन एटी थ्री। हज़ार से नीचे ही लेना ना, सौ से लेकर हज़ार के बीच में लेना। तो मेरा लास्ट नंबर कौन सा हो जाएगा, नाइन एटी थ्री हो जाएगा। तो यहाँ से हम लोग चलिए निकाल लेते हैं जो हमारा फॉर्मूला होता है, nine eighty three is the last term, number of terms निकालना ना मुझे, ये पूछ हाउ नम, हाउ मेनी नंबर्स पूछ रहा है ना। तो यहाँ से हो जाएगा नाइन एटी थ्री लास्ट टर्म है, फर्स्ट टर्म कितना मेरा one thirty six plus n minus one और डी, डिफरेंस कितने का यहाँ पे सतहत्तर का, ठीक है। वन थर्टी सिक्स इधर में आया और इसको जब माइनस करेंगे तो ये आ जाएगा कितना eight forty seven n minus one और इंटू में आ गया आपका सतहत्तर। तो n minus one is equal to eight forty seven divided by seven. ठीक है, तो ये कितने से डिवाइड हो जाएगा आपका, इलेवन से डिवाइड हो जाएगा। तो n इज इक्वल टू कितना हो जाएगा यहाँ से बारह। तो n का वैल्यू कितना आ गया यहाँ से बारह। तो कितने नंबर ऑफ टर्म्स हो जाएंगे आपको यहाँ पे, सौ और हज़ार के बीच में आ जाएंगे मेरे बारह टर्म जो होंगे, जो कि सात से डिवाइड होंगे तो तीन रिमाइंडर देंगे और इलेवन से डिवाइड होंगे तो चार रिमाइंडर देंगे। क्लियर हो गया होगा यहाँ तक। बढ़ा जाए, अपना अगला सवाल देखते हैं।
हाँ तो दोस्तों अगला सवाल आपके स्क्रीन पर है। यहाँ पर क्या बोला है, H C F of three to the power fifteen minus one and three to the power twenty five minus one is. यहाँ पे एच सी एफ निकालना हमें दो नंबर दे रखे गए हैं, एक तो three to the power fifteen minus one और दूसरा क्या है हमारा three to the power twenty five minus one. ठीक है, तो देखिए यहाँ पे इसका जो फॉर्मूला होता है वो फॉर्मूला ये होता है कि अगर मुझे बोला जा रहा है एच सी एफ ऑफ दो नंबर का निकालने के लिए, जैसे मैंने दोनों नंबर ले लिए, आपका बेस सेम होना चाहिए, a to the power p minus one और दूसरा नंबर क्या हो जाएगा a to the power q minus one. यहाँ पे दोनों का क्या है बेस सेम है ना, तो जब भी इसका आप एच सी एफ निकालोगे तो H C F is equal to इसका हो जाएगा a to the power H C F of p and q और माइनस वन। ठीक है, तो वही चीज़ यहाँ पे हम भी लगाएंगे। तो यहाँ पर जब हम लगाते हैं एच सी एफ इसका निकालने के लिए, एच सी एफ बराबर क्या हो जाएगा थ्री और टू द पावर क्या हो जाएगा H C F of fifteen and twenty five minus one. ठीक है, तो फिफ्टीन और ट्वेंटी फाइव क्लियर है यहाँ तक। फिफ्टीन और ट्वेंटी फाइव का हमें क्या निकालना है, एच सी एफ निकालना है। तो फिफ्टीन और ट्वेंटी फाइव का जब आप एच सी एफ निकालोगे तो चलिए निकाल लेते हैं, बहुत सारे तरीके आप इससे भी निकाल सकते हो। पच्चीस है और यहाँ पे कितना आपका पंद्रह है। ठीक है, तो ये एक से चला जाएगा तो यहाँ पर आ गया आपका पंद्रह और यहाँ पर उतर के आ गया दस और यहाँ पे आ गया आपका पंद्रह। ठीक है, फिर ये भी एक से चला जाएगा और यहाँ पे आ गया कितना बच गया आपके यहाँ पे पाँच। ठीक है, और इसको फिर दस यहाँ पे आ जाता है, ये पाँच दूना दस, ये क्या हो गया आपका कट गया। तो कौन सा एच सी एफ हो जाएगा हमारा पाँच। तो पाँच क्या हो जाएगा मेरा एच सी एफ हो जाएगा पंद्रह और पच्चीस का। तो थ्री टू द पावर क्या लिखोगे, पाँच लिखोगे माइनस वन। ठीक है, three to the power five जब हम लिखेंगे ये तीन तीन नौ नौ इक्यासी और इंटू थ्री कर देंगे तो ये हो जाएगा आपका कितना two forty three minus one और ये आ जाएगा आपका कितना two forty two. H C F कितना हो जाएगा इसका टू फोर्टी टू। क्लियर हो गया होगा ये चीज़। तो इस चीज़ को आप याद रखिएगा, ये वाले फॉर्मूले को याद रखिएगा, तो इससे ये प्रॉब्लम आसानी से हल हो जाएगा। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अपना अगला सवाल देखते हैं। हाँ तो दोस्तों अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है। अगला सवाल क्या है, the H C F of two natural numbers A B is ten and L C M of these numbers is forty five. If A is equal to fifteen then B is. ठीक है, देखिए यहाँ पर क्या बोला जाए, दो नेचुरल नंबर है मेरे पास ए और बी, जिनका एच सी एफ कितना है, एच सी एफ जिनका है आपको टेन और एल सी एम कितना है, एल सी एम है इनका फोर्टी फाइव और एक की वैल्यू दे रखी गई किसकी, ए की वैल्यू दे रखी गई फिफ्टीन। तो हमारे पास एक फॉर्मूला है, फॉर्मूला क्या है कि दो नंबर का मल्टीप्लिकेशन इज इक्वल टू होता है एच सी एफ उन्हीं दोनों नंबर का इंटू एल सी एम उन्हीं दोनों नंबर का, दोनों क्या होते हैं बराबर होते हैं। तो ए कितना मेरा यहाँ पे, ए यहाँ पे फिफ्टीन है और बी तो हमको निकालना ही है, और एच सी एफ कितना है दस है और एल सी एम कितना है यहाँ पे पैंतालीस है। यहाँ से क्या हो जाएगा पंद्रह तीन पैंतालीस हो जाएगा, तो बी इज इक्वल टू कितना आ जाएगा तीस। ठीक है, बी की वैल्यू कितनी आ गई थर्टी आ गई। अब बी की वैल्यू थर्टी आ गई और ए की वैल्यू कितनी है फिफ्टीन है।
लेकिन ये जो हमारा जवाब आया ना वो क्या आपको रॉन्ग है, क्योंकि ये सवाल ही गलत है, ठीक है। तो बी की जो वैल्यू आई कितनी है, तीस आई है, जो कि जिससे हमारा क्या सवाल गलत है, ठीक है, ये रॉन्ग है। अब जैसे कि समझ के चलो, अगर मेरे पास दो नंबर है ए और बी, और इन दोनों का अगर आपको बोला जाए एच सी एफ निकालने के लिए, तो एच सी एफ इनका क्या होगा, अभी जो ये नंबर आया हमारा निकल के, इनका एच सी एफ कितना हो जाएगा, इनका एच सी एफ हो जाएगा फिफ्टीन, ठीक है, और एल सी एम कितना हो जाएगा, एल सी एम हो जाएगा इनका थर्टी, ठीक है। लेकिन हमें जो दे रखा गया वो क्या दे रखा गया, एच सी एफ बोला गया दस और एल सी एम बोला गया कितना, पैंतालीस, ठीक है। जबकि ऐसा होता है कि एच सी एफ का एक प्रोडक्ट होता है, क्या होता है आपका, एल सी एम होता है, ठीक है। जैसे यहाँ पे आपको देख पा रहे होगे एच सी एफ है ना आपका फिफ्टीन, उसी का प्रोडक्ट क्या हो गया आपका एल सी एम, मतलब एक तरह से हम बोल सकते हैं फैक्टर्स होते हैं, ठीक है। तो ये आपका क्या करेक्ट है और ये वाला क्या आपका रॉन्ग है, मतलब ये क्या है कुल मिला के ये सवाल ही हमारा गलत है, ठीक है। कुल मिला के क्या है ये हमारा सवाल गलत है, क्लियर है। तो ये सवाल हमारा गलत है। चलिए अगला सवाल देखते हैं। हाँ तो दोस्तों अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर। अगला सवाल क्या है, LCM and HCF of factorial 10 and 15 factorial are respectively. तो एक चीज यहाँ पे समझिएगा, हमें क्या निकालना है, एलसीएम निकालना है। तो इन दोनों का एलसीएम क्या हो सकता है, एलसीएम ऑफ हमें क्या बोला जा रहा है, टेन का फैक्टोरियल और फिफ्टीन का फैक्टोरियल। तो आप ध्यान से देखना, ये जो टेन का जो फैक्टोरियल है उस वो फिफ्टीन के फैक्टोरियल के अंदर भी तो है, तो इन दोनों का एलसीएम कितना हो जाएगा, इन दोनों का एलसीएम हो जाएगा आपको फिफ्टीन का फैक्टोरियल। क्लियर है। अब एचसीएफ निकालना है, HCF of factorial ten and factorial fifteen, ठीक है। तो यहाँ पे एचसीएफ क्या हो जाएगा, ये टेन फैक्टोरियल है, ये टेन फैक्टोरियल फिफ्टीन फैक्टोरियल के अंदर भी तो है, तो इनका क्या हो जाएगा एचसीएफ, इसका हो जाएगा आपको फैक्टोरियल टेन। क्लियर है। अब देख लेते हैं ऑप्शन में, तो ऑप्शन में हमारा डी ऑप्शन क्या हो रहा है, एलसीएम रेस्पेक्टिवली बोल रहा था क्रमशः, तो डी ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। क्लियर हो गया होगा ये सवाल। बढ़ा जाए अपना अगला सवाल देखते हैं। हाँ तो दोस्तों ये इस वीडियो का अंतिम सवाल है जो कि आपकी स्क्रीन पर है। तो इसमें क्या बोला जा रहा है, find the remainder of eighteen to the power one hundred sixteen factorial बटे में क्या इतना है आपका उन्नीस है। यहाँ पे आपको शेषफल बताना है, रिमाइंडर बताना है, ठीक है। तो आइए देखते हैं, एटीन टू दी पावर कितना है, वन वन सिक्स का फैक्टोरियल है और बटे में कितना है, नाइनटीन है, ठीक है। अब इसको क्या मैं इस तरह से लिख सकता हूँ, क्या आप इसका 18 का निकाल सकते हो, 116 फैक्टोरियल नहीं निकाल सकते ना, ये पॉसिबल ही नहीं। तो इसको इस तरीके से हम लोग करते हैं, इसको ऐसे लिख सकते हैं नाइनटीन माइनस वन to the power one one six का फैक्टोरियल और बटे में कितना हो गया उन्नीस, ठीक है। अब जैसे कि अगर मैं इसको तोड़ता भी हूँ, ए माइनस बी भी बोल सकते हैं इसको, अगर मैं इसको तोड़ता हूँ तो नाइनटीन के जो भी मल्टीपल में होगा वो उससे डिवाइड होके क्या देगा आपको, जीरो रिमाइंडर देगा, ठीक है। तो जीरो रिमाइंडर देगा ये चीज़, तो हमारे पास बच क्या गया, माइनस वन बच गया और टू दी पावर कितना हो जाएगा एक सौ सोलह फैक्टोरियल बटे में नाइनटीन। अब यहाँ पे मुझे क्या दिख रहा है, एक सौ सोलह फैक्टोरियल दिख रहा है, ये क्या दिख रहा है हमें, इवन दिख रहा है। तो माइनस वन का पावर जब भी इवन रहेगा तो ये निकल के क्या आएगा, मेरा पॉजिटिव वैल्यू आएगा, वन बटे में कितना आएगा नाइनटीन, क्लियर है। तो रिमाइंडर मेरा कितना बचना चाहिए, रिमाइंडर मेरा क्या हो जाएगा आपका वन हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि न्यूमरेटर जो है वो स्मॉलर देन किससे है, डिनोमिनेटर से है। तो इस केस में हमारा रिमाइंडर क्या होता है, हमेशा हमेशा रिमाइंडर क्या होगा इस केस में मेरा न्यूमरेटर ही होता है। तो रिमाइंडर क्या हो जाएगा यहाँ पे वन हो जाएगा, that is one is the answer. Clear है ये चीज़, समझ गए होगे इस सवाल को भी, ठीक है। तो जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया कि इस वीडियो का आपको PDF जो है उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप चाहो तो उसको डाउनलोड करके अपने फ्यूचर रेफरेंस के लिए रख सकते हो, ठीक है। तो एट लास्ट दोस्तों, thank you so much for watching my video and best of luck for your future.